केरल के एर्नाकुलम में कैथोलिक चर्च में सभा के दौरान हुए विस्फोट के बाद केंद्र की एजेंसियां सतर्क हो गई है। केंद्र सरकार ने इन एजेंसियों को तत्काल केरल के लिए रवाना किया है और एन आई ए और एन एस जी के कमांडो को कहा है कि वे फिलहाल वहीं रुके। इस पूरे मामले में गृह मंत्री अमित शाह भी पूरी तरीके से नज़र बनाए हुए हैं। हम आपको बता दें कि हमास के पूर्व नेता ने एक दिन पहले ही यहां रैली की थी और उसमें ईसाइयों, यहूदियों और हिंदुओं के खिलाफ जहर उगला था। उसके बाद रविवार को चर्च में हुई सभा में इस तरह के विस्फोट को लेकर आतंकवादी एंगल से भी देखा जा रहा है। हमास के पूर्व चीफ के इस भाषण के बाद की गई निंदा से भी इसे जोड़कर देखा जा रहा है। वैसे भी केरल में आए रोज इस तरह की आतंकवादी गतिविधियों के सूत्र मिलते रहते हैं। केंद्र सरकार में इन धमाकों के बाद सतर्कता बरतने के लिए कहा है और गृह मंत्री अमित शाह लगातार हालात पर नजर बनाए हुए हैं। यहाँ हुए धमाके के समय एक हज़ार लोग प्रार्थना सभा में मौजूद थे, लेकिन इस बम धमाके ने दो लोगों की जान ले ली और करीब दो दर्जन लोग घायल बताए जा रहे हैं। इस पूरे मामले में केंद्र की ओर से गृह मंत्री ने यहाँ के प्रशासन और मुख्यमंत्री से भी बात की है।